कि तक तो ताज भला या कि एक कमेज भली सब्भिता के इतिहास में प्रेम सरवाधिक उर्वत प्रदेश रहा है प्रेम हमारे वजूत की सरवाधिक संभावनासील संदचना भी है लेकिन प्रेम का इतिहास, भुगोल, समाज, नागरिकता भी तो होनी चाहिए प्रेम सबसे सुन्दर, सबसे रोशन, नेरेटिव तो रचता ही है लेकिन क्या खुद भी कभी समाजिक सवालों की रोशनी में पूरे आत्म विश्वास के साथ आपाता है अगर आज हिंसक, हिदेहीन, कुर और और समेदंसील समाज के अंधेरे में मनुषिता अभिशप्त है तो प्रेम ही है जो समाज को रोशन दिन उपलवद करा पाएगा किसी को चाहने या न चाहने के पीछे हमारी कौन सी चेतना काम करती है हमारी समवेदना किससे बनती है विचार ही से तो आती है ये समवेदना फिर प्यार का एक वरगिय स्वरू यहीं से शेट लेने लगता है वर्गिय स्वरूप प्रेम में खलनायक होता है प्रेम अगर वर्गिय अभिशापों के साथ है तो घातक है इंकार सहे नहीं सकता बराबरी के इस्तर पर सुईकार कर नहीं सकता वर्गिय स्वरूप में आर्थिक वर्गियता तो होती ही है लेंगिक वर्गियता भी होती है मनुस्य को समाज बनाने वाले और यो ही उसके वर्गिय आधार भी टाय कर देते हैं उच्चवर्गिय रोमांस की कीमत अक्सर निम्नवर्गियता जिन्दगी के रोमांस से चुकाती है तख्तुताज या कनीज के बीच चुनाव हमेशा खड़ा रहता है तख्तुताज को ठुकडा कर कनीज को पा लेने का होसला कितने कर बाते हैं क्योंकि ये होसला वर्गांतरन भी है दिक्लास या दिकास्ट होने का होसला भी और प्रेम से निकला प्रशिक्षन भी प्रेम में दोनों पक्ष अलग-अलग वर्ग के हैं तो बोध भी अलग-अलग ही होगा और सिर्फ प्यार ही है जो दोनों को बोध की समस्तरिया पर ले आता है लंगी की स्तर पर यह वर्गयता, जाती और धर्म के अलग-अलग होने पर तो और अजहेल हो जाती है धर्मगत मानने में अक्सर पत्निया अपने मूल धर्म की कुर्बानी देती है जातिकत संदर्भों में इस्तरी अगर पिछडी किसी जाती से हुई तो आजीवन वह समान वर्भार हासिल करने के लिए जूजती ही रहती है और अगर इसके अपवाद हैं तो वे सोकाल आधुनिक, शहरी, पहे लिखे और प्रगतसील तब के मिही हैं और प्रगतसील वह है जो जितना औसंतुष्ट है यह भी वह भी सब कुछ चाहिए संतोस प्यार में भी बाजार में भी एक पिछवा हुआ मूले निम्नवर्गी इस्त्रियां उच्च वर्गीयों की नकल मुक्ति के मामले में कर सकती हैं लेकिन वह सुरक्षा का घेरा कहां से पा सकती है कमजोर वर्ग की औरत को तो हमेशा ही सुलह मानता है पुरुष भी और वाजार भी तो फिर भोगियत रास्ति वाजार का संदर्व प्रेम के वर्गिय बोध में मैंने जानबूज कर लिया कि वाजार प्रेम को कैसे योनिकता तक समेट दे रहा है विज्यातन यह है कि बहुत विकट आक्रामत्ता से स्थापिक कर रहे है कि कोई सुन्दरिस्त्री उसी पुरुष को अपना सर्वस्व देगी जो ब्रांडों से लैस हो प्रेम का सुन्दर्था से कोई निर्णायक सम्मन्ध नहीं लेकिन बाजार प्रेम को दे के दाइरे में समेट कर ही अतना कारोबर कर सकता है सुन्दर ऐ सुन्दर प्रेम तो नहीं दे ही बिखती है तो जो दिखेगा वो बिखेगा इसी बाजार में इस्त्री को बिंबो वाद में घेरा बिन्बो ऐसी इस्त्री जो दिमाग से खाली बस खुबसूरत दे भर हो मतलब इस्त्री सिर्फ शरीर है और शरीर ही रहे अब किस खुबसूरती से प्रेम को शरीर तक सीमित कर विचारहीन इस्त्री को प्रतिष्ठा दे कर असामती की ताकत को रिड्यूस कर पुरुस वर्गियता को अस्थापिद कर दिया गया इस्तरी के लिए सबसे बड़ा मुल कि वह घर के लिए है सजना है उसे सजना के लिए बाहर सिर्फ यौन आकरांद समाज बना रहे तो फिर प्रेम कितना सुरक्षित रहेगा इसमें यौनिक्ता का दमन किया गया का मुक्ता भरती गई समाज में प्रेम का दमन किया गया बलातकार होने लगे कहा गया कि कप्ड़े जिन्मेवार है लड़कियों का सजना सवर्ना जिन्मेवार है बनाई जाती रही का मुक संस्कृती बाजार के द्वारा बाजार खुद ही पूर्डिंग और जिन्मेवारी इस्त्रियोगर कामुक संस्कृती में प्रेम हिंसा का मश्तर भी बन जाता है वर्गिय चरित्र ऐसे भी रूप धरता है जैसे भौतिक परिस्तितियां हैं विचार उनी संदर्भों के साथ आकार लेते हैं संदेदना पर विचारों की विचारों पर पदार्थ की छात तो पड़नी है वर्गिवत चेतना तिरोहित हो जाति धर्म इस्त्री पुरुष भावशा शेत्र देश की संकीवनिता से उपर उछे वर्गिय विशेश अधिकार छोड़े और अपने निजी प्यार को अनुराग को जीवन जगत से प्यार की और लेचले सिंटे तो दिल आशिक फैले तो जमाना है